Hello everyone, welcome to online class. Myself Neha Joshi, I am maths teacher in Navjyoti Global School. आज मैं आपको CLASSS 8TH की एनसीईआरटी बुक से मैथ्स पढ़ाऊंगी, जिसका हम फर्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे RATIONAL NUMBERS। RATIONAL NUMBERS होते क्या हैं? RATIONAL NUMBERS को हम हिंदी में कहते हैं परिमेय संख्या। परिमेय संख्या, ठीक है। इस चैप्टर में हम RATIONAL NUMBERS के बारे में पता कर पढ़ेंगे। इस चैप्टर्स में हम क्या क्या नेचुरल्स नंबर सबको पता है, हमने फिफ्थ में सिक्स्थ में नेचुरल नंबर्स पढ़ रखे हैं। Whole numbers, integer, positive integers क्या होते हैं, नेगेटिव इंटीजर्स क्या होते हैं, हम इन सब के बारे में इस चैप्टर में पढ़ेंगे। देन आफ्टर हम पढ़ेंगे होल नंबर्स का addition, subtraction, multiplication, division, integers का मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सब आपने फिफ्थ में, सिक्स्थ में, क्लास फिफ्थ सिक्स्थ में सब पढ़ चुके हैं। यहाँ पे सिर्फ आपको रिकॉल करने के लिए, दोबारा रिवाइज करने के लिए दिया गया है। तो अब हम इसकी एक्सरसाइज 1.1 में आते हैं। ठीक है, ये है इसकी एक्सरसाइज 1.1, जिसमें हमारा पहला क्वेश्चन है यूजिंग अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज फाइंड। हमें ये क्वेश्चन को सॉल्व करना है। ठीक है, तो हम इनको कैसे सॉल्व करते हैं? हमारा पहला क्वेश्चन है minus two upon three into three upon five plus five upon two minus three upon five into minus one upon six. तो आप जैसे कि देख रहे हैं यहाँ पे ये दोनों का एक पेयर है, इन दोनों के बीच में मल्टीप्लाई का साइन है, और यहाँ पे ये दोनों के बीच में मल्टीप्लाई का साइन है। तो हम सबसे पहले यहाँ पर से स्टार्ट करते हैं। हमारा क्वेश्चन क्या है? Two upon three minus two upon three into three upon five plus five upon two minus three upon five into one upon six. <coughs> Sorry. तो सबसे पहले इन दोनों के बीच में किसका साइन है? मल्टीप्लाई का। तो हम इसे क्या करेंगे? मल्टीप्लाई। तो देखो थ्री वन जा थ्री, थ्री टू जा सिक्स, पर ये टू क्या है? माइनस का, तो ये माइनस सिक्स। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन।
देन आफ्टर हम इसको प्लस फाइव अपॉन टू को ऐसे ही उतारेंगे, माइनस का माइनस। अब ये देखो थ्री वन जा थ्री, फाइव वन जा फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी फाइव, फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। ठीक है, अब देखो सिक्स और फिफ्टीन ये दोनों नंबर किसी से कट रहे हैं, कट रहे हैं किससे, थ्री से। थ्री टू जा सिक्स, थ्री फाइव जा फिफ्टीन, तो ये क्या उतरा, minus two upon five plus five upon two. ये भी किसी नंबर से कट रहा है, हाँ थ्री से, थ्री वन जा थ्री, तो ये कितना आया, माइनस वन अपॉन टेन। अगर आप कहोगे हमने काटा क्यों से, हमें इनको जितना हो सके और शॉर्ट बनाने पड़ते हैं ताकि आगे को जाके मल्टीप्लाई में हमें ज़्यादा बड़े नंबर नहीं मिले। अगर हम यहाँ पे सिक्स और फिफ्टीन को ऐसे ही रहने देते, फिर यहाँ पे हमें एलसीएम लेना पड़ता, फिर एलसीएम में हमें बहुत फिफ्टीन, सिक्सटीन, सेवनटीन इनको मल्टीप्लाई करने में बहुत ज़्यादा दिक्कत होती, जबकि फाइव टू जा टेन ईजी से आप कर सकते हैं। अब देखो यहाँ पे एक तो ये लॉन्ग ट्रिक थी, इससे इसको मल्टीप्लाई, इससे इसको मल्टीप्लाई करके, एक होती है शॉर्ट ट्रिक। ये देखो टू अपॉन थ्री है, ये थ्री अपॉन फाइव है, ये मल्टीप्लाई में तो इससे ये कैंसिल हो जाता है क्योंकि ये थ्री यहाँ पे भी है और थ्री यहाँ पे भी है। अगर और यहाँ पे देखो थ्री यहाँ है, यहाँ सिक्स है, चलो फाइव से यहाँ पे कुछ कैंसिल नहीं होता, पर थ्री से सिक्स कैंसिल हो सकता है क्योंकि थ्री टू जा सिक्स, फाइव टू जा टेन, तो फाइव टू जा टेन। जो जिनको शॉर्ट ट्रिक से हो जाता है वो ही सही है, जिनको शॉर्ट ट्रिक नहीं आ पाती है लॉन्ग ट्रिक से करेंगे तो वह ऐसे करेंगे। अब देखो यहाँ पे इन सबके डिनोमिनेटर में ऊपर वाले को क्या पड़ता है न्यूमिरेटर और नीचे वाले को डिनोमिनेटर। इनके डिनोमिनेटर में सारे नंबर अलग अलग हैं, तो अब हम इसका क्या लेंगे, एलसीएम। तो फाइव, टू और टेन का आप एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, टेन। एलसीएम लेना मोस्टली सभी को आता ही होगा, अगर एलसीएम लेना नहीं आता एक शॉर्ट ट्रिक है। इन डिनोमिनेटर में सबसे बड़ा कौन है, टेन, तो हम टेन एज ए एलसीएम ले लेंगे। अब इस इसके डिनोमिनेटर में तो हमने टेन ले लिया, अब न्यूमिरेटर में कैसे लेंगे, यहाँ पे फाइव है तो फाइव को किससे इंटू करें कि टेन आए, टू से, तो टू फाइव जा टेन, तो इस टू से ही इस ऊपर पे भी इंटू करेंगे, टू टू जा फोर, तो कितना आएगा माइनस फोर प्लस, अब देखो यहाँ पे टू है, अब इस टू को किससे इंटू करें कि टेन आए, फाइव से, फाइव टू जा टेन, तो उसी फाइव से हम ऊपर पे भी मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, टेन, टेन तो टेन, टेन ऑलरेडी है यहाँ पे, तो इसको किससे करेंगे, वन का वन ही आ जाएगा। अब Plus minus minus twenty five में से फोर गया तो कितना आया? Twenty one minus one upon ten, तो ट्वेंटी अपॉन टेन, तो टेन से ट्वेंटी कट रहा, कितना आ रहा? टू आंसर। तो हमारे इसका आंसर कितना आया? टू। सबसे पहले हम इनको मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उनको देखेंगे वो किसी से टर्म से कट रहे हैं तो उनको कटिंग करें, काटेंगे, उसके बाद हम उसका एलसीएम लेंगे, एलसीएम लेके उसे आगे को सॉल्व करेंगे। सेम हमें इसमें भी ऐसे ही प्रोसेस करनी है। आप सबसे पहले two upon five into minus three upon seven, ये माइनस से कोई कन्फ्यूज़न होने की ज़रूरत नहीं है, आराम से माइनस के साइन को माइनस और प्लस की तरह प्लस माइनस जो भी उनका हो रहा है उनको करते जाइए और मल्टीप्लाई को मल्टीप्लाई की तरह आराम से करते जाइए। नेक्स्ट है हमारा second question, write the additive inverse of each of the following. ठीक है, write the additive inverse. Additive inverse को हम हिंदी में कहते हैं, एडिटिव इनवर्स को हम हिंदी में कहते हैं योज्य प्रतिलोम। क्या कहते हैं हम इसे? योज्य प्रतिलोम। ये जस्ट उल्टा होता है, जैसे कि माइनस माइनस वन है, वाई माइनस वन का मैं आपसे कहूँ एडिटिव इनवर्स क्या होगा, तो इसका उल्टा, माइनस वन का उल्टा वन। फाइव का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? माइनस फाइव। सिक्स का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? Minus six. माइनस नाइनटीन का additive inverse nineteen. It's so simple. तो अब देखो two upon two plus eight, sorry sorry two upon eight, two upon eight का हमें एडिटिव इनवर्स बताना है। तो टू अपॉन एट का एडिटिव इनवर्स क्या हो जाएगा? Minus two upon eight.
Minus five minus five upon nine का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? बहुत इजी है, क्या होगा? फाइव अपॉन नाइन ठीक, अब अगर आपको श्योर नहीं है कि ये एडिटिव इनवर्स नहीं है तो एक एडिटिव इनवर्स की स्टेटमेंट होता है कि जैसे टू अपॉन एट है, टू अपॉन एट का मैंने एडिटिव इनवर्स बोला माइनस टू अपॉन एट, ठीक, तो इन दोनों को ऐड करने पे ज़ीरो आना चाहिए। अगर इन दोनों को ऐड करने पे ज़ीरो आ रहा है तो तो एडिटिव इनवर्स अगर आपको लग रहा है दो, जैसे हमने टू अपॉन एट है, टू अपॉन एट का एडिटिव इनवर्स क्या बोला? माइनस टू अपॉन एट। अगर हम इन दोनों को ऐड करते हैं, two upon eight plus minus two upon eight करते हैं तो ज़ीरो आना चाहिए। अगर ज़ीरो आ रहा है तो ये सही है। तो देखो two upon eight plus minus two upon eight, तो प्लस माइनस माइनस, दोनों के डिनोमिनेटर में, डिनोमिनेटर मतलब हर, दोनों के हर में सेम नंबर है, तो इसके अपॉन में क्या आ गया? एट, एलसीएम क्या आ गया? एट। टू माइनस टू कितना हो गया? ज़ीरो। ज़ीरो अपॉन एट क्या होता है? ज़ीरो। तो बस हमारा एडिटिव इनवर्स सही है। ऐसी माइनस सिक्स अपॉन फाइव है, देखो थर्ड वाला इसका minus six upon minus five, minus से माइनस कैंसिल। हमेशा ये चीज़ याद रखना डिवाइड के टाइम पे, अगर minus three upon minus two है, ऊपर भी माइनस है अपॉन के नीचे भी माइनस है, तो वो क्या हो जाता है? कैंसिल हो जाता है। तो minus six upon minus five, minus minus cancel, क्या आया? सिक्स अपॉन फाइव। तो सिक्स अपॉन फाइव का एडिटिव इनवर्स क्या हो गया? Minus six upon five. Next है two upon nine, two upon minus nine का एडिटिव इनवर्स क्या होगा? जो ये टू अपॉन माइनस नाइन है, ये माइनस नाइन का मतलब ये मत समझो कि नाइन के साथ ही माइनस है, हम इसको ये नहीं लिख सकते माइनस टू अपॉन नाइन, ये नहीं होगा। ये जो माइनस है ये दोनों के साथ है, यहाँ पे आएगा। आप सबसे पहले इसे two minus two upon nine लिखेंगे, फिर इसका एडिटिव इनवर्स क्या आ जाएगा? टू अपॉन नाइन। जैसे ये है nineteen upon minus six, nineteen upon minus six, आप इसे क्या लिखोगे सबसे पहले? माइनस बीच में नाइनटीन अपॉन सिक्स, इसका एडिटिव इनवर्स क्या आ गया? Nineteen upon six.
ये सबसे इजी पार्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड। अब अगला आते हैं हम थर्ड में। थर्ड है वेरीफाई दैट माइनस ब्रैकेट के अंदर minus x equal to x. तो हम इसे कैसे वेरीफाई करेंगे? देखो x हमें दिया है इलेवन अपॉन फिफ्टीन, हम इस स्टेटमेंट में रखेंगे माइनस फिर ब्रैकेट फिर माइनस एक्स की जगह पे क्या रखेंगे, इलेवन अपॉन फिफ्टीन ब्रैकेट बंद इक्वल्स टू इलेवन अपॉन फिफ्टीन। अब देखो माइनस माइनस प्लस, तो eleven upon fifteen equal to eleven upon fifteen, equal आ रहा है, ये देखो इक्वल आ रहा है, तो ये हमारा वेरीफाई हो गया। सेम ऐसी इसका ये वाला पार्ट भी है, इसे आप होमवर्क करेंगे खुद। फोर्थ है हमारा find the multiplicative inverse of the following. हमें क्या निकालना है? मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स। मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स का हिंदी में मीनिंग होता है गुणात्मक प्रतिलोम। मल्टीप्लीकेटिव इनवर्स मीन्स गुणात्मक प्रतिलोम, ठीक है। अब हमें बताना है माइनस थर्टीन का गुणात्मक प्रतिलोम। तो इसमें माइनस थर्टीन है, माइनस थर्टीन को हमें जो जैसे ये होता है न्यूमिरेटर, ये होता है डिनोमिनेटर, इसका गुणात्मक प्रतिलोम मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या हो जाएगा, डी अपॉन एन। इनवर्स कर देना है, ऊपर का नीचे, नीचे का ऊपर। तो अब देखो ये माइनस थर्टीन है, माइनस थर्टीन अपॉन वन मानेंगे अगर इसके नीचे कुछ नहीं है तो इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, one minus one upon thirteen. इसका इनवर्स क्या आ जाएगा, minus one upon thirteen. Next है थर्ट माइनस थर्टीन अपॉन नाइन, तो माइनस थर्टीन अपॉन नाइन है। अब हम इसका इनवर्स करेंगे तो इसका इनवर्स क्या हो जाएगा, डिनोमिनेटर वाले को ऊपर, न्यूमिरेटर को नीचे, तो इसका हो जाएगा minus nineteen upon thirteen. Next है one upon five. One upon five का हम अपोजिट करेंगे, क्या हो जाएगा, वन अपॉन फाइव का multiplicative inverse five upon one. इनमें साइन चेंज नहीं होते हैं, साइन वैसे ही रहते हैं, हम सिर्फ डिनोमिनेटर को न्यूमिरेटर, न्यूमिरेटर को डिनोमिनेटर।
अगला है हमारा कुछ part fifth, question number fifth, name the property under the multiplication used each of the following. हमें प्रॉपर्टीज़ बतानी है कि कौन सी प्रॉपर्टीज़ के अंदर ये सारे मल्टीप्लिकेशन हो रहे हैं। हमने अभी तक कितनी प्रॉपर्टीज़ सीखी हैं? दो प्रॉपर्टीज़। पहली हमारी थी एडिटिव इनवर्स और दूसरी हमारी थी मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। तो हमें इसके, इसकी प्रॉपर्टीज़ बतानी है, ठीक है। मल्टीप्लिकेशन की प्रॉपर्टीज़ के अंदर कौन-कौन सी प्रॉपर्टीज़ है। मल्टीप्लिकेशन की four upon minus four upon five into one, one into minus four upon five, ये सिंपल प्रॉपर्टी है, इसे हम कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी। इसे हम कौन सी प्रॉपर्टी कहते हैं? Multiplicative property. Multiplicative property. Next है हमारा minus thirteen upon seven into two upon seven equals to two upon seven into minus thirteen upon seven. इसमें कुछ नहीं, इसमें सिर्फ इसने इसका ऑर्डर चेंज कर दिया। पहले में thirteen minus thirteen upon seven आगे था, अगले में इसने जस्ट इसका ऑर्डर चेंज करके माइनस टू अपॉन सेवन को पहले लिखा है, equal into minus thirteen upon seven को बाद में लिखा है। इस प्रॉपर्टी को कहते हैं हम कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी। कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। हमने दो नई प्रॉपर्टी सुनी, एक, एक हमने अभी एडिटिव इनवर्स सीखी, मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स सीखी, दूसरी हमने मल्टीप्लिकेटिव प्रॉपर्टी सीखी और चौथी हमने कॉम्यूटेटिव प्रॉपर्टी सीखी। अब है हमारा अगला minus nineteen upon twenty nine into twenty nine upon minus nineteen equals to one. तो ये कौन सा है? ये है हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स, क्योंकि यहाँ पे मल्टीप्लाई हो रहा है, ऊपर से इनवर्स है, अपोजिट हो रहा है, तो हम इसे क्या कहेंगे? Multiplicative inverse. अगला क्वेश्चन है हमारा question number six, multiply six upon thirteen by the reciprocal of minus seven upon sixteen. हमें सिक्स अपॉन थर्टीन को मल्टीप्लाई करना है किसके रेसिप्रोकल से? माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन। तो रेसिप्रोकल क्या होता है? जस्ट उल्टा, अपोजिट, या आप कह सकते हैं इनवर्स। तो माइनस सेवन अपॉन सिक्सटीन का इनवर्स क्या होगा? Sixteen upon seven, minus sixteen upon seven. तो अब सिक्स अपॉन थर्टीन को सिक्स अपॉन थर्टीन को हम इंटू किससे करेंगे? माइनस सिक्सटीन अपॉन सेवन से, क्योंकि रेसिप्रोकल से करना है। तो इसको आप सिक्स से सिक्सटीन को इंटू करो, थर्टीन से सेवन को इंटू करो, हमारा आंसर आएगा ninety six upon ninety one. आप मल्टीप्लाई करके चेक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number seven, tell what the property always you to compute one upon three, bracket के अंदर है six into four upon three as one upon three into six upon four upon three. ये हमसे इसमें पूछ रहा है कि आप कौन सी प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करते हैं इसे कंप्यूट करने के लिए। ठीक, तो यहाँ पे देखो one upon three into six into four upon three लिखा हुआ है। यहाँ पे हमारा जो चीज़ कट रहा है, जो शॉर्ट हो रहा है, हम उससे शॉर्ट कर सकते हैं। देखो ये थ्री से सिक्स कट रहा है, कितना? टू जा। थ्री से सिक्स कैंसिल हो रहा है, कितना? टू। थ्री टू जा सिक्स। इस टू से इस फोर को इंटू करो, कितना आएगा? एट। तो one upon three into eight कितना आएगा? एट अपॉन थ्री। इतना हमारा इतना हमारा सॉल्व होके कितना आ रहा? एट अपॉन थ्री। अब जो इधर साइड के एट बाई थ्री, अब ये इस साइड वाला सॉल्व करते हैं। One upon three into six, one up four upon three. तो यहाँ पे देखो थ्री से ये कैंसिल हो रहा, थ्री टू जा सिक्स, टू वन जा two, two into four upon three, two four जा एट, एट अपॉन थ्री। तो ये भी हमारा क्या आ रहा? एट अपॉन थ्री, और ये भी हमारा क्या आ रहा? एट अपॉन थ्री। तो दोनों हमारे एट अपॉन थ्री हैं, पर यहाँ पे प्रॉपर्टी अलग थी। यहाँ पे था A into B into C, जहाँ पे बी और सी आपस में ब्रैकेट में थे, और इसमें था हमारा A into B into C. देखो ब्रैकेट का फर्क है, यहाँ पे हमारा ए बी ब्रैकेट के अंदर है और सी बाहर है। इस वाले में हमारा, सॉरी थोड़ा गलत हो गया, ए बाहर है और बी इंटू सी ब्रैकेट के अंदर है, और इसमें ए इंटू बी ब्रैकेट के अंदर है और सी बाहर है। ये ए बी सी हमने सिर्फ एज्यूम करा है कि नंबरों को हमने ए बी सी करके एज्यूम करा है। तो यहाँ पे कौन सी प्रॉपर्टी लग रही है हमारी?
इस प्रॉपर्टी को हम ए बी सी हम इसे कहते हैं। यहाँ पे देखिए इस टॉपिक के अंदर मल्टीप्लिकेशन के अंदर associative of rational number any three numbers का, ये देखो ये just formula A into B into C equals to A into B into C, ये मल्टीप्लिकेशन की एसोसिएटिविटी की प्रॉपर्टी है। अगला क्वेश्चन है अब हमारा क्वेश्चन नंबर एट्थ। हमने इसमें बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ सीखी हैं, आप इन सबको नंबर वाइज इनकी प्रॉपर्टीज़ वन टू थ्री करके लिखिए, फिर उनको ध्यान से और रिवाइज करिए। एट्थ क्वेश्चन है हमारा, is eight upon nine is the multiple inverse of minus one, one upon eight, Y और why not. क्या minus one, one upon eight का गुणात्मक प्रतिलोम एट अपॉन नाइन है या नहीं? तो देखो ये क्या है हमारा एट अपॉन नाइन, इसका गुणात्मक प्रतिलोम is the multiple eight one जा एट, ये देखो एट वन जा एट, ये हमारा फ्रैक्शन के रूप में है, इसे आप पहले सॉल्व करोगे तो हमारा आएगा माइनस नाइन अपॉन एट। तो एट अपॉन नाइन का multiple inverse minus nine upon eight है, हाँ है, और ये हमारा y और why not, y हम कह तो रहे हैं ये है, तो क्यों है? क्योंकि ये देखो एट अपॉन नाइन को into minus nine upon eight करने पे हमारा आंसर कितना आ रहा है, वन। तो ये हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। पर यहाँ पे इसने क्या लिखा है, एट अपॉन नाइन, पर यहाँ पे हमारा क्या आ रहा है, नाइन अपॉन एट। अगर यहाँ पे भी माइनस होता तो तभी ये इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स होता।
अब हमारा question number eight, is eight upon nine is the multiplicative inverse of minus nine upon eight, why और why not.
क्या eight upon nine multiplicative inverse है माइनस नाइन अपॉन एट का? देखो माइनस नाइन अपॉन एट, इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स करें तो क्या आएगा? Eight upon nine, minus eight upon nine. पर क्वेश्चन में क्या कह रहा है ये? एट अपॉन नाइन, और हमारा इसका मल्टीप्लिकेटिव मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या आ रहा है? माइनस एट अपॉन नाइन। हमारा तो माइनस आ रहा, पर यहाँ पे माइनस नहीं है, तो ये हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स नहीं है। अगला क्वेश्चन है question number nine, is zero point three the multiplicative inverse of three one upon three y of why not. Mixed fraction को सबसे पहले हम फ्रैक्शन करेंगे प्रॉपर। थ्री थ्री या नाइन, नाइन में one, ten upon three. Zero point three का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है या नहीं है? देखो थ्री टेन अपॉन थ्री को अगर हम इसका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स निकालें तो क्या आएगा? थ्री अपॉन टेन। और ये जीरो पॉइंट थ्री को अगर हम डेसिमल हटा के लिखें तो क्या आएगा? थ्री अपॉन टेन। तो थ्री अपॉन टेन यहाँ भी है और इसका मल्टीप्लिकेटिव क्या आ रहा है? टेन अपॉन थ्री। तो ये हमारा मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स है। अगला है हमारा question number tenth, write the rational number that does not have reciprocal. वह रेशनल नंबर बताओ जिसका कोई भी रेसिप्रोकल नहीं होता है। इसका आंसर है zero. The rational number that are equal to their reciprocal. वह रेशनल नंबर बताओ जो अपने रेसिप्रोकल के इक्वल होता है। इसका आंसर है one into minus one into minus one, one into one. देखो minus one into minus one भी कितना आता है? One, minus minus plus, one into one भी कितना आता है? वन। नेक्स्ट है the rational number that is equal to its negative, zero. Fill up eleventh के, zero has dash reciprocal, zero is, zero has no reciprocal. The number dash and dash has their own reciprocal, अभी बताया था one and minus one. The reciprocal of five is, five का रेसिप्रोकल क्या हो जाएगा? Minus one upon five. Reciprocal of one upon x where x does not is zero. X one upon x का रेसिप्रोकल सेम थर्ड वाले की तरह जो अभी हमने करा, जैसे फाइव माइनस फाइव का reciprocal minus one upon five, तो वन अपॉन एक्स का reciprocal x.
फिफ्थ है the product of two rational number is always rational. The reciprocal of positive number is positive. Positive number का रेसिप्रोकल हमेशा पॉजिटिव होता है और नेगेटिव का नेगेटिव। ये था हमारी एक्सरसाइज 1.1। अब हम इसकी एक्सरसाइज 1.2 में आते हैं। ठीक है, एक्सरसाइज 2 है represent the numbers on the number line seven upon four और माइनस फाइव अपॉन सिक्स। हमें नंबर लाइन पे सेवन अपॉन फोर रिप्रेजेंट करना है। तो सबसे पहले हम इसे कौन सी पॉजिटिव साइड में करेंगे या नेगेटिव में करेंगे? ऑब्वियसली पॉजिटिव, क्योंकि ये क्या है, पॉजिटिव इंटीजर है। अब देखो ये जीरो से लेके किसके बीच में आएगा, जीरो से वन या वन से टू, कैसे कहें? पर ये किसके रूप में है, फ्रैक्शन के रूप में है। ये कैसे रूप में है, फ्रैक्शन के रूप में है। तो अब हम इसे कैसे लिखेंगे, देखो ये एक लाइन खींचेंगे, यहाँ पे हमारा जीरो है, यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे one upon four, two upon four, three upon four, five upon four, six upon four, ऐसी आगे को सेवन अपॉन फोर। ये जीरो, ये वन अपॉन, यहाँ आएगा जीरो, सॉरी वो मैं मेरे अकॉर्डिंग वो इधर को हो रहा है, आपके अकॉर्डिंग उधर को जाएगा। जीरो इधर आएगा, हम पॉजिटिव को इधर लेते हैं ना, इधर वाले इंटीजर्स में आएगा, उधर को नेगेटिव इंटीजर्स जाएँगे। तो zero, one upon four, two upon four, denominator same रहेगा, बस हम ऊपर का न्यूमिनेटर चेंज करेंगे, ऐसे हमें आगे पे सेवन अपॉन फोर मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे आप एग्जाम्पल के लिए मैं आपको दिखा सकती हूँ, देखो ये देखो zero upon three, one upon three, ऐसे यहाँ पे वन अपॉन एट। नेक्स्ट है हमारा इसी का ही माइनस फाइव अपॉन सिक्स, तो माइनस फाइव अपॉन सिक्स है तो ये इधर वाले को आएगा। अब तो ये जीरो, ये माइनस वन अपॉन सिक्स, ये माइनस टू अपॉन सिक्स, ये माइनस थ्री अपॉन सिक्स, ये माइनस फोर अपॉन सिक्स। हमें क्वेश्चन में जो डिनोमिनेटर दिया होगा हम उसी के बेस पे नंबर लाइन पे स्टार्ट करेंगे जीरो से। अगर बाय चांस क्वेश्चन में दिया है फाइव अपॉन नाइन, तो हम इस नंबर लाइन में zero, one upon nine, two upon nine, three upon nine ऐसे करते हुए चलेंगे। ठीक है,
रिप्रेजेंट, सेकंड क्वेश्चन है represent minus two upon eleven, minus five upon eleven, nine upon eleven on number line. तो आप सबसे पहले एक नंबर लाइन बनाएंगे, इधर पे जीरो, इधर से आप क्या स्टार्ट करेंगे, minus one upon eleven, minus two upon eleven. देखो एक तो हमने शो कर दिया टू अपॉन इलेवन, ऐसी माइनस थ्री और सो ऑन आगे तो को जाएगा। आप पूरी लाइन बनाएंगे, मैं लाइन इसलिए पूरी नहीं बना पा रही हूँ, मैं एज अ फ़ोन पे स्क्रीन पे बता रही हूँ। आप कॉपी में पूरी लाइन करके पेंसिल से अच्छे तरीके से उसे पूरा ड्रॉ करेंगे। थर्ड क्वेश्चन है हमारा, write five rational number which are smaller than two. हमें फाइव रेशनल नंबर बताने हैं जो कि स्मॉलर देन है किससे, टू से। तो टू से स्मॉलर है तो मतलब जीरो, टू और ज़ीरो के बीच में बताने हैं, जीरो और टू के बीच में। तो रेशनल नंबर हम कैसे निकालते हैं, जीरो और टू के बीच में बताने। तो हम जीरो को as a zero upon ten और टू को हम टू अपॉन टेन लिख सकते हैं। ज़रूरी नहीं है मैं जीरो अपॉन टेन, टेन लिख रही हूँ तो आप टेन लिखो, चलो आप जीरो अपॉन ट्वेंटी भी लिखो तो यहाँ पे भी ट्वेंटी, जीरो अपॉन थर्टी तो टू अपॉन थर्टी। मैं अभी सबसे कम नंबर लेके चल रही हूँ इसलिए मैं जीरो अपॉन टेन और टू अपॉन टेन के बीच में ले रही हूँ, ठीक है। तो अब हम कैसे इसमें रेशनल नंबर निकालेंगे, जीरो से लेके टू अपॉन टेन के बीच में आपको देखो one upon ten, two upon ten, three upon ten, four upon ten, five upon ten, six upon ten, seven upon ten, eight upon ten, nine upon ten. आपको टेन रेशनल नंबर जीरो और आपको टेन रेशनल नंबर जीरो और टू के बीच में मिल रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमें find ten rational number between minus two upon five and one upon two. अब हमें दो अलग-अलग नंबर दे दिए हैं, अब हमें इनके बीच में रेशनल नंबर बताने, कितने, टेन रेशनल नंबर। तो ये हम कैसे करेंगे, क्वेश्चन है हमारा ये माइनस टू अपॉन फाइव को जो हमें दूसरा नंबर दिया है उसके डिनोमिनेटर से ऊपर भी इंटू करेंगे और नीचे भी इंटू करेंगे।
जो हमारा माइनस टू अपॉन फाइव है उसके denominator minus two upon five के फाइव को जो दूसरा नंबर है उसके डिनोमिनेटर से ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये क्या आ रहा है? टू टू जा फोर, माइनस फोर, फाइव टू जा टेन। अब सेम प्रोसेस हम वन अपॉन टू के लिए भी करेंगे। ये अभी हमने किसके लिए करी थी? माइनस टू अपॉन फाइव के लिए। अब यही प्रोसेस हम किसके लिए करेंगे? वन अपॉन टू। अब वन अपॉन टू के न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को किससे इंटू करेंगे? जो पहला वाला है उसके फाइव से, उसके डिनोमिनेटर से, फाइव से फाइव से। तो कितना आएगा? फाइव अपॉन टेन। तो हमें क्या मिले नंबर? फोर अपॉन टेन और दूसरा क्या मिला? Five upon minus four upon ten और दूसरा क्या मिला? Five upon ten. अब देखो माइनस फोर अपॉन टेन और फाइव अपॉन टेन इनके बीच में कितने नंबर है? Minus three upon ten, minus two upon ten, minus one upon ten, zero upon ten, one upon ten, two upon ten, three upon ten, four. हमें टोटल हमें टेन रेशनल नंबर इन दोनों के बीच में मिल गए हैं। हमें कुछ नहीं करना है, हमें क्या करना होता है, जो हमें फ्रैक्शन दिया है, पहला वाला जो नंबर है उसको दूसरे वाला जो फ्रैक्शन है उसके डिनोमिनेटर से, न्यूमिनेटर को भी डिनोमिनेटर को भी इंटू, सेम प्रोसेस दूसरे के लिए भी, पहले वाले के डिनोमिनेटर से, पहले वाले के हर से उस नंबर के ऊपर न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को भी मल्टीप्लाई करना है और उनके बीच में हमें नंबर मिल जाएंगे। थोड़ा इनमें आप प्रैक्टिस करोगे तो ईजिली आपको आगे के सब आ जाएंगे। जैसे नेक्स्ट है हमारा rational number between two upon three and four upon five. तो हम टू अपॉन थ्री को न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर को दोनों को दूसरे नंबर के डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई करेंगे। तो दूसरा नंबर क्या है? Four upon five fraction, sorry दूसरा फ्रैक्शन क्या है? फोर अपॉन फाइव। तो फोर अपॉन फाइव, फाइव उसका डिनोमिनेटर ऊपर भी नीचे भी, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। अब सेम प्रोसेस यही हमने फोर अपॉन फाइव के लिए भी करनी है। फोर अपॉन फाइव को किससे, इसके डिनोमिनेटर थ्री से ऊपर भी और थ्री से नीचे भी, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फाइव थ्री जा फिफ्टीन। तो हमें क्या मिला? टेन अपॉन फिफ्टीन और ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन। पर टेन और ट्वेल्व के बीच में हमें फाइव तो रेशनल नंबर नहीं मिल रहे, तो हम ये प्रोसेस दोबारा करेंगे।
Sorry four upon five तो हमारा ये क्या था? टेन अपॉन फिफ्टीन था और दूसरा क्या था? ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन तो इनके बीच तो हमें सिर्फ़ टेन, इलेवन, ट्वेल्व, बस एक ही रेशनल नंबर मिल रहा है। इनके बीच में ज़्यादा गैप तो है ही नहीं। हमें कितने रेशनल नंबर चाहिए? फाइव। तो अब हम क्या करेंगे अगला स्टेप देखो, fifteen fifteen, ten upon fifteen को भी फिफ्टीन से, इसको भी फिफ्टीन से, और ऐसी ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन को फिफ्टीन से। तो इस तरह हमें इनके बीच में फाइव रेशनल नंबर मिल जाएँगे। अगला क्वेश्चन है हमारा three upon minus three upon two and five upon three. तो देखो माइनस थ्री अपॉन टू को हम किससे करेंगे? थ्री से थ्री से। तो कितना आएगा? माइनस नाइन अपॉन सिक्स। ऐसी हम इसको करेंगे तो इसका भी कितना आएगा? मैं सीधे बता दे रही हूँ, टेन अपॉन सिक्स। तो माइनस और टेन के बीच में आपको ईजिली पाँच परिमेय संख्याएँ मिल जाती है, क्योंकि माइनस नाइन है, माइनस नाइन के बाद आप माइनस एट होगा, माइनस सेवन है, माइनस सिक्स, माइनस फाइव, ऐसी हम पॉजिटिव की ओर पे बढ़ेंगे। एक और चीज़, आप अगर चाहें तो जो ये क्वेश्चन है इसमें मैंने आप ये वाला क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें हमारा क्या हो रहा था, एक जगह आ रहा है हमारा टेन अपॉन फिफ्टीन, दूसरा हमारा आ रहा है ट्वेल्व अपॉन फिफ्टीन। अब आप इसे अगर फिफ्टीन से करते हैं आगे को बड़ा लेंदी जाएगा, तो आप इसके लिए एक और ट्रिक है, हम इसे इन दोनों को इन दोनों को ऐसे नंबर से इंटू कर सकते हैं, मतलब सेम नंबर से इंटू करना है कि हम इसे आगे को और प्रोसेसिंग आगे को इसकी कर सकते हैं, आगे को और बढ़ा सकते हैं। जैसे हम, हम मैंने आपको फिफ्टीन बोला, फिफ्टीन से ऊपर भी, पर वो बहुत लेंदी जाएगा अगर इसे शॉर्ट में करना है तो हम देखो इसको भी थ्री से कर देते हैं, इसको भी थ्री से, ट्वेल्व अपॉन इसको भी थ्री से, इसको भी थ्री से। तो आप इनको सेम नंबर से मल्टीप्लाई करके आगे को रेशनल नंबर निकाल सकते हैं। अगला क्वेश्चन है write five rational number greater than minus two. तो जीरो और माइनस टू के बीच में, इससे पहले हमने क्या निकाला था, जीरो और टू के बीच में, तो जीरो और माइनस टू के बीच में हमें निकालना है, तो फिर से हम वही लेंगे माइनस ट्वेंटी अपॉन टेन और क्या लेंगे ज़ीरो अपॉन टेन। तो आपको आराम से Minus fifteen upon ten, minus sixteen upon ten, nineteen upon ten, eighteen upon ten, सारे नंबर मिल जाएँगे। नेक्स्ट है find ten rational number between three upon five and three upon four. तो हम इसे कैसे करेंगे? Three upon five into four into four और ये three upon four into five into five, तो कितना आएगा? Twelve upon twenty, fifteen upon twenty. तो देखो ट्वेल्व और फिफ्टीन दोनों फिर से वही आ रहे हैं, ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन दो ही रेशनल नंबर मिलेंगे हमें। ट्वेल्व मिलेगा एक, ट्वेल्व और फिफ्टीन के बीच में क्या है? Thirteen upon twenty, fourteen upon twenty. तो हमें कितने रेशनल नंबर चाहिए? हमें टेन रेशनल नंबर चाहिए। तो हम इनको इस नंबर को और इस नंबर को ऐसे नंबरों से मल्टीप्लाई करें, ऐसा एक नंबर से मल्टीप्लाई करें कि हमें टेन मिल जाए। तो पहले आप थ्री से चेक करके चेक कर सकते हैं कितने मिल रहे हैं। थ्री से डिनोमिनेटर को भी करना है, न्यूमरेटर को भी करना है, और दोनों के। थ्री से नहीं हो रहा तो फोर से, फोर से नहीं हो रहा तो फाइव से। नॉर्मल मैं आपको इसका वैसे बता देती हूँ, आपको इसमें एट से करना पड़ेगा। जैसे ट्वेल्व अपॉन ट्वेंटी आ रहा आपको तो into eight into eight. Same जैसे इसका आ रहा था हमारा फिफ्टीन अपॉन ट्वेंटी, तो उसे भी इंटू एट इंटू एट। इस तरह से आप रेशनल नंबर इजीली निकाल सकते हैं। ठीक है, व्हाट वी हैव डिस्कस, इसमें सब मेन टॉपिक हैं, थोड़ा इसको रिवाइज कर लीजिए। Rational numbers are closed under the operation. Rational number very close होते हैं, उनसे हम ऑपरेशन करते हैं, एडिशन, जोड़ना, घटाना, मल्टीप्लिकेशन। दो तरह की ये प्रॉपर्टीज़ दी हैं, कॉम्यूटेटिव और एसोसिएटिव, जिनके बारे में हम पढ़ चुके हैं। उसके अलावा देखो मल्टीप्लिकेटिव आइडेंटिटी, एडिटिव आइडेंटिटी, और था additive inverse, A upon B equals to minus B upon A, और मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स। और ये भी हमने सीखा RATIONAL NUMBERS को हम लाइन में रिप्रेजेंट कर सकते हैं। तो ये हमारा था फर्स्ट चैप्टर, जिसको हम क्या, जिसके, जिसके अंदर हमने पढ़ा RATIONAL NUMBERS के बारे में।